हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सबका आपके अपने यूट्यूब चैनल ईज़ माई इन्वेस्टमेंट में। ALOK INDUSTRIES के मच अवेटेड क्वार्टर टू के जो रिजल्ट हैं वो थर्सडे को कंपनी ने अनाउंस किए थे। फ्रेंड्स, हमने पिछले कुछ क्वार्टर्स में देखा है कि ALOK INDUSTRIES के रिजल्ट्स में हमें काफ़ी अप्स एंड डाउन्स देखने को मिले हैं, जहां पर एक्सेप्शनल गेन और लॉस की बात है वो काफ़ी हैवी रहे हैं पिछले कुछ क्वार्टर्स के रिजल्ट में। आज की इस वीडियो में हम आपको रिजल्ट से जुड़ी और इस कंपनी से जुड़ी बहुत ज़रूरी बातें बताने वाले हैं जो आपके लिए जान लेना बहुत ही ज़रूरी है अगर आपने किसी भी रेट पर ये शेयर खरीद रखा है। फ्रेंड्स, हम इस वीडियो में इस बारे में बात करेंगे कि क्वार्टर टू के रिजल्ट के बाद आने वाले टाइम शॉर्ट टर्म और लॉन्ग टर्म में इस स्टॉक में किस तरह की स्टोरी बन रही है, करंट सीएमपी पे ये स्टॉक खरीदें या फिर बेचकर निकल जाएं। ALOK INDUSTRIES के 12 तारीख को जो है क्वार्टर टू के रिजल्ट आए। फ्रेंड्स, रिजल्ट से पहले भी स्टॉक एक साइडवेज मूवमेंट दिखा रहा था, जब वॉल्यूम भी काफ़ी कम हो गई थी और स्टॉक एक रेंज में ही पिछले कुछ महीनों से ट्रेड कर रहा है। इवन रिजल्ट के बाद भी दो ट्रेडिंग सेशन हमने देखे। फ्राइडे के ट्रेडिंग सेशन में भी स्टॉक जो है UPPER CIRCUIT पे जाके क्लोज हुआ और कल मुहूर्त ट्रेडिंग में स्टॉक फ्लैट टू निगेटिव बंद हुआ है। अब बात आती है कि इन लेवल्स पर क्या करना चाहिए, स्पेशली उन लोगों के लिए जो हायर लेवल पचास रुपये, पचपन रुपये या चालीस रुपये से ऊपर के किसी भी लेवल पर इस स्टॉक में ट्रैप हो चुके हैं या जिन्होंने करंट सीएमपी पे लिया है, उनकी क्या स्ट्रेटेजी इस स्टॉक को लेके होनी चाहिए। फ्रेंड्स, बहुत ही ब्रीफ में मैं आपको क्वार्टर टू के रिजल्ट बता देता हूँ। 820 करोड़ के आसपास की सेल कंपनी ने क्लॉक करी है, जो वाई ऑन वाई बेसिस यानी कि इसी क्वार्टर में पिछले साल से कंपेयर करें तो लगभग दो से तीन परसेंट घटकर आई है। लास्ट ईयर कंपनी ने 841 करोड़ की सेल दिखाई थी और क्वार्टर एंड क्वार्टर बेसिस पर देखें तो लास्ट क्वार्टर में 370 करोड़ की सेल आई थी, जहां कोविड का पूरा इंपैक्ट सेल्स में दिखाई दिया था और वहां से सेल आपको डबल से ज़्यादा दिखेगी। फ्रेंड्स, ऑपरेशनल फ्रंट पे कंपनी को लगभग 21 करोड़ के आसपास का लॉस हुआ है। ऑपरेशन फ्रंट की बात कर रहे हैं, एबिट की बात कर रहे हैं, earning before interest and tax and depreciation. अगर नेट लॉस की बात करें तो लगभग 277 करोड़ का लॉस आया है। कंपनी को 5026 करोड़ का एक्सेप्शनल गेन हुआ है, जो कंपनी ने अपने नोट में बताया है कि जो इन्होंने कंपनी को असाइन डेट थी उसको रिडक्शन किया as per the approved resolution plan. पिछले तीन क्वार्टर में हमने देखा है कि दो क्वार्टर में, इससे पिछले क्वार्टर में एक्सेप्शनल लॉस आया था, उससे पिछले क्वार्टर में एक्सेप्शनल गेन आया था, क्योंकि कंपनी जो है एनसीएलटी में रेजोल्यूशन के बाद में रिस्ट्रक्चर्ड हुई है, नए प्रमोटर आए हैं, तो काफ़ी सारी डेट ऐसी है जो राइट ऑफ हुई है, कंपनी की बैलेंस शीट से राइट ऑफ होगी तो वहाँ पर एक्सेप्शनल गेन और एक्सेप्शनल लॉस दोनों आपको देखने को, को मिलेंगे। आप उनको इग्नोर करिए और सिर्फ और सिर्फ देखिए कि ऑपरेशनल फ्रंट पे कंपनी कैसा कर रही है। फ्रेंड्स, किसी भी अफवाह में नहीं फंसना है, आप ऑपरेशनल एफिशिएंसी देखिए, क्योंकि आने वाला जो स्टॉक का मूवमेंट रहेगा, शेयर का प्राइस रहेगा, वो उसकी ऑपरेशनल एफिशिएंसी पर रहेगा, ना कि एक्सेप्शनल गेन या लॉस के ऊपर। ऑपरेशनल फ्रंट पर देखें तो ये नंबर बहुत वीक आए हैं, भले ही नेट प्रॉफिट अड़तालीस सौ करोड़ के आसपास दिखा रहा हो। इसके अलावा 130 करोड़ के आसपास का कंपनी की इंटरेस्ट कॉस्ट आई है। फ्रेंड्स, आप ये समझ के चलिए कि आठ सौ सवा आठ सौ करोड़ के आसपास की क्वार्टरली सेल है, जिसमें ऑपरेशनल फ्रंट पर भी बीस परसेंट, बीस करोड़ के आसपास का लॉस हो रहा है। और अगर उसमें हम इंटरेस्ट कॉस्ट डेप्रिसिएशन जोड़ दें तो लगभग लॉस पौने तीन सौ करोड़ के आसपास का है। फ्रेंड्स, इस कंपनी को ऑपरेशनल फ्रंट में रिवाइव करने में ही अगले तीन चार क्वार्टर लग जाएंगे। अगर सेल्स कल को बढ़ती है, हज़ार करोड़ के आसपास पहुंचती है, क्रॉस करती है, दस पंद्रह परसेंट की ग्रोथ कंपनी दिखाती है, तो वहां पर एबिट कैसा आता है, मार्जिन्स कैसे आते हैं, कितना प्रॉफिट कंपनी दिखाती है, उसको मार्केट बहुत क्लोजली वॉच करने वाला है। पच्चीस रुपये चालीस पैसे के आसपास इसकी सीएमपी चल रही है और यहाँ पर भी वैल्यूएशंस बहुत ज़्यादा एक्सपेंसिव है। साढ़े बारह हज़ार करोड़ की मार्केट कैपिटल है। क्यों आप समझ के चलिए, चार सौ सत्तानवे करोड़ की इक्विटी शेयर कैपिटल है, एक रुपये की फेस वैल्यू, यानी कि लगभग चार सौ सत्तानवे करोड़ शेयर इश्यूड है। आप ये मान के चलिए आठ सौ करोड़ की सेल आई है। एफ वाई ट्वेंटी वन को हम छोड़ देते हैं, कोविड का इम्पैक्ट है। एफ वाई ट्वेंटी टू में अगर पंद्रह परसेंट के आसपास की कंपनी पाँच से पंद्रह परसेंट के आसपास की ग्रोथ दिखाती है और सेल पूरे साल की यानी क्वार्टरली सेल लगभग बीस परसेंट बढ़ के चार हज़ार करोड़ के आसपास एनुअल सेल पहुंचती है, क्वार्टरली सेल हज़ार करोड़ के आसपास पहुंचती है। तो यहाँ पर आप ये बात समझ के चलिए कि अगर पाँच चार हज़ार करोड़ की सेल करेगी कंपनी, क्योंकि इसकी जो इक्विटी शेयर कैपिटल है वो चार सौ सत्तानवे करोड़ है और एक रुपये फेस वैल्यू है, तो पाँच सौ करोड़ शेयर इशूड है, यानी कि पाँच सौ करोड़ का जब प्रॉफिट होगा तो एक रुपये का ईपीएस आएगा। तो आप समझ के चलिए कि चार पाँच हज़ार करोड़ की सेल पे टेक्सटाइल कंपनी तो पाँच सौ करोड़ का प्रॉफिट कर नहीं सकती है। तो एफ वाई ट्वेंटी टू का जो एक्सपेक्टेड ईपीएस है, अगर ये ऑपरेशनली रिवाइव करती है तो वो बीस तीस पैसे से ऊपर आने वाला नहीं है। तो यहाँ पर आप समझ के चलिए कि कितने ज़्यादा वैल्यूएशंस महंगे हैं। टेक्सटाइल बिजनेस को रिवाइव होने में अभी कई क्वार्टर्स लग सकते हैं। कोविड का इम्पैक्ट अभी भी मार्केट में है और एक सिंगल टेक्सटाइल कंपनी ऐसी नहीं है जिसको मार्केट रिच वैल्यूएशंस देती है, क्योंकि यहाँ पर ग्रोथ को लेके, मार्जिन्स को लेके हमेशा अनसर्टेनिटी बनी रहती है।
तो उस हिसाब से आप समझिए कि वैल्यूएशंस के फ्रंट पे सेल्स टू मार्केट कैपिटल पैंतीस सौ की करोड़ करोड़ की सेल, बारह हज़ार करोड़ की मार्केट कैपिटल, कंपनी चार गुना सेल्स टू मार्केट कैपिटल पे ट्रेड कर रही है। ईपीएस पीक तो बात ही मत करिए, अभी लॉस में, और एक्सपेक्टेड ईपीएस दस बीस पैसे से ऊपर आने वाला नहीं है, वो भी तब जब जो है ड्रास्टिकली कंपनी की ऑपरेशनल एफिशिएंसी बढ़ेगी। तो आप समझिए कितने एक्सपेंसिव वैल्यूएशंस पे शेयर ट्रेड कर रहा है। उसके बाद भी शेयर एक रेंज में है, उसका सिर्फ कारण ये है कि कहीं ना कहीं मार्केट ये एक्सपेक्ट कर रहा है कि रिलायंस ने जो स्टेक ली है, रिलायंस अब प्रमोटर है, तो वहाँ पर प्रमोटर की तरफ से कोई बड़ा अनाउंसमेंट आ सकता है, स्टॉक की री रेटिंग हो सकती है। फ्रेंड्स, यहाँ पर रिलायंस ने जो स्टेक खरीदी है और प्रमोटर जो चेंज हुआ है वो काफ़ी हद तक पच्चीस रुपये के प्राइस में पूरी तरह से डिस्काउंटेड है। इस पर्टिकुलर शेयर में अपसाइड पूरी तरह से कैप्ड है। अगर ये किसी न्यूज़ फ्लो पे थोड़ा बहुत बढ़ेगा तो वहाँ पर सेलिंग प्रेशर देखने को मिलेगा। इवन थोड़ी सी डस्ट सेटल हो चुकी है, आने वाले टाइम में इस बात के पूरे चांसेस हैं कि स्टॉक जो है मार्केट थोड़ा सपोर्ट ना करे, थोड़ा ख़राब होती है तो फिर से बीस रुपये के नीचे के लेवल आपको दिखा सकता है। फ्रेंड्स, इस स्टॉक में अगर किसी ने लिया है और उसको ALOK INDUSTRIES ही खरीदना है तो कम से कम दो तीन साल का व्यू रखे, क्योंकि रिलायंस प्रमोटर है तो कोई बहुत ज़्यादा करेक्शन यहाँ पर आए इस बात के चांसेस कैप्ड हो जाते हैं। पर जब तक बड़े अनाउंसमेंट नहीं आएंगे, ड्रास्टिकली सेल्स और ऑपरेशनल एफिशिएंसी इंप्रूव नहीं होगी, तब तक इस पर्टिकुलर शेयर में कोई बड़ा मूवमेंट देखने को नहीं मिलेगा। आप पहले तो इस बात को समझिए कि आलोक में जो क्विक मूवमेंट आया था, स्टॉक ने दस बारह रुपये का लो बना के पचास रुपये का हाई बनाया था, वो सब चीज़ें अब ख़त्म हो चुकी हैं। अब कंपनी जो है अपने फंडामेंटल्स के हिसाब से चलेगी और फंडामेंटली जो उसके वैल्यूएशंस हैं वो हद से ज़्यादा एक्सपेंसिव हैं, अच्छी चीज़ें सारी डिस्काउंटेड हैं। तो यहाँ पर कोई बहुत बड़ा मूवमेंट शॉर्ट टर्म में आए उसके चांसेस बिल्कुल ना के बराबर हैं। इस स्टॉक को अगर आपको फ्रेश एंट्री करनी है तो एवरेजिंग करना है तो इससे नीचे के लेवल्स आपको मिलने चाहिए। बीस रुपये के नीचे जाए तब ही एवरेजिंग करने की सोचिए, करंट सीएमपी पे अवॉइड करें। जो लोग ट्रैप हो चुके हैं, बड़ी क्वांटिटी लेके बैठे हैं, वो भी अगर एवरेजिंग करना चाहते हैं तो ट्वेंटी रुपीज़ के नीचे जब स्टॉक जाए तब एवरेजिंग करें और मिनिमम दो ढाई तीन साल का व्यू रखें। एक बात इसमें अभी भी अच्छी है कि प्रमोटर काफ़ी स्ट्रांग है और जो प्रमोटर रिलायंस है वो कंपनी को रिवाइव करने के लिए जाने जाते हैं, तो यहाँ पर हो सकता है कुछ बड़े डेवलपमेंट्स देखने को मिले जो फर्दर शेयर को रीरेट करे, पर उसके लिए काफ़ी लंबा टाइम अभी लग सकता है। शॉर्ट टर्म में आलोक में हर न्यूज़ डिस्काउंटेड है और यहाँ शॉर्ट टर्म में कोई बड़ा मूवमेंट आए इसके चांसेस बिल्कुल ना के बराबर हैं। इस बात को जितनी जल्दी आप समझोगे उतना ही आपको बेनिफिट होगा। इवन आप आलोक के पीछे ना पड़ के एक छोटी क्वांटिटी आलोक के लिए ठीक है पोर्टफोलियो में रखिए, कोई और अच्छा शेयर खरीदते हैं तो आपको यहाँ पर काफ़ी बड़ा प्रॉफिट हो सकता है। फ्रेंड्स, फर्दर आपकी कोई भी क्वेरी शेयर को लेकर हो, feel free to ask me in the comment section. Video पसंद आई है लाइक कीजिए, फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.